हेलो गाईज, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, इंस्पाइन टेंडिंग ग्यान, तो दोस्तो आज की इस वीडियो के हम बात करने वाल है, रियलमी C67 5G मौल में, आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कैसे कर सकते हैं, यह दोस्तो आप इस फॉन की स्क्रीन रिकॉर्ड सेटिंग में आ जाएंगे, अब दोस्तो आपको इहांपर कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, इन्य Пnoch का आप यूज कैसे कर सकते हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो दोस्तो बने रहीं वीडियो के अंत तक, तो दोस्तो आपको इहां पर देखन को मिल जाता है record microphone sound आप इसको भी यहां से इनेवल करकर रख सकते हैं इसको इनेवल करने से क्या होगा दोस्तो जब भी आप किसी की भी इसकी recording करते हैं उसको दोरान आप जो बोलते हैं वो भी यहां पर record होना start हो जाएगा नेस्ट आपको यहां पर देखने को मिल जाता है pictures pictures के नीचे आपको देखने को मिल जाता है definition आप इस पर क्लिक कर दीजिए इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहां से अपने picture की quality को improve कर सकते हैं आप यहां से medium high low custom जो भी आप यहां से रखना चाहें वो अपने इस आप से manage करकर रख सकते हैं नेस्ट आपको यहां पर देखने को मिल जाता है frame rate आप इस पर क्लिक कर दीजिए इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपनी वीडियो की quality को यहां से change कर सकते हैं अब दोस्तों आप यहा को मिल जाता show screen touches आप इसको भी यहां से enable करकर रख सकते हैं इस features को enable करने से क्या होगा दोस्तों जब भी आप अपने phone में screen recording करते हैं screen recording के दौरान जहां जहां भी आप टच करते हैं वो यहां पर show होना start हो जाएगा तो दोस्तों आप भी इसी विकास से realme c67 5G मौल में screen recording setting कर सकते हैं अब दोस्तों यह तो हो गई screen recording setting की बात और screen recording करने के लिए दोस्तों आप अपने phone के control panel को नीचे के slide करे लेंगे और screen recorder icon पर click कर दीजिए इस पर click करने के बाद दोस्तों आप इस icon पर click करेंगे आपकी screen recording recording यहाँ पर चालू हो जाएगी यह दोस्तों मैंने यहाँ पर front camera को open कर रखा इस features को enable कर रखा है तो यह यहाँ पर arch चुका है दोस्तों अब दोस्तों आप इसको बंद करना चाहते हैं तो आप इस icon पर click कीजिए और इस सही वाली टिक पर click कर दीजिए आपकी screen recording यहाँ पर प्रेस जिलू कर दे